नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आपका इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जितने भी लोग जॉब करते हैं या कोई भी कहीं पर भी एम्प्लॉय है, लेबर है, वर्कर है, उसको एक ऐसी आमदनी जरूर चाहिए होगी जो उसकी Side income हो या पार्ट टाइम से आती हो। सभी एम्प्लॉय अपने जीवन में कभी ना कभी ये जरूर सोचते हैं कि उन्हें कोई पार्ट टाइम जॉब मिल जाती, एक घंटे की जॉब मिल जाती या थोड़ी बहुत समय की जॉब मिल जाती जहां से वो एक्स्ट्रा मनी अर्न कर सकते। काफी सारे लोग ऑनलाइन सर्च करते हैं, काफी सारे लोग अपने आसपास इस तरह की जॉब देखते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को कोई भी सेकंड अर्निंग इनकम का सोर्स नहीं मिलता या पार्ट टाइम जॉब सभी को नहीं मिलती। इसके अलावा बहुत सारे जो एम्प्लॉय होते हैं वो डर जाते हैं कहीं वो ड्यूल एम्प्लॉयमेंट के चक्कर में ना फंस जाएं और उनके एम्प्लॉयर को पता चल गया, उनकी कंपनी को पता चल गया या उनके किसी कलीग को पता चल गया तो ये बात एचआर तक जरूर जाएगी और कहीं उन्हें अपनी प्राइमरी जो नौकरी है वहां से भी हाथ धोना ना पड़े। तो आज इन सभी चीजों का एक अच्छा सा सॉल्यूशन लेके आया हूं, फुल प्रूफ सॉल्यूशन है, साथ ही पूरा एक्सपेरिमेंट एक्सपीरियंस के साथ मैं आपको बताऊंगा पांच ऐसे पार्ट टाइम जॉब ऑप्शन जहां से आप अर्निंग कर सकते हैं और हमेशा के लिए अर्निंग कर सकते हैं। साथ ही आपको ड्यूल एम्प्लॉयमेंट का कोई भी लॉ इसको करने से नहीं रोक सकता और जब तक आप किसी को बताएंगे नहीं, किसी को भी पता नहीं चलेगा, यहां तक कि आपकी परछाई को भी पता नहीं चलेगा। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और उम्मीद है इस वीडियो से काफी सारे लोगों को जीवन में फायदा होगा। तो दोस्तों, यहां पर पहला जो ऑप्शन है वो है शेयर मार्केट का। शेयर मार्केट, अब आपके मन में नेगेटिव सवाल आ गया, लेकिन शेयर मार्केट को आप अगर अच्छी तरीके से पढ़ेंगे तो शेयर मार्केट में केवल एक चीज नहीं है जहां पर आप अपना पैसा लगा के ज्यादा पैसा कमा सकते हैं। यहां पर बहुत सारी चीजें हैं, जैसे कि किसी कंपनी का शेयर आपने खरीद लिया, कम रिस्क है। जैसे कि म्यूचुअल फंड में शिफ्ट करने लगे, कम रिस्क है। या आपको और ज्यादा रिस्क लेना है, जितना ज्यादा रिस्क है उतना ज्यादा यहां पर अर्निंग है। लेकिन आपको बहुत सोच समझ के, बहुत ही स्टडी करके, सीख कर यहां पर आना है। तो यहाँ पर बहुत सारी चीजें हैं जो आपके लायक हो, वहाँ पर उस चीज में इन्वेस्ट कीजिए, शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कीजिए, जो आपके मोबाइल फोन में ही रहेगा, किसी को भी पता नहीं चलेगा और आप धीरे-धीरे समय के साथ थोड़ा-थोड़ा पैसा लगाते हुए आगे आपके पास अच्छी खासी मनी इकट्ठी हो जाएगी। और मैक्सिमम एम्प्लॉय ये काम पहले से करते हुए आ रहे हैं और आज की डेट में जबकि इसके एप्लीकेशन आपके मोबाइल तक पहुँच चुके हैं, काफी सारे लोग इससे अर्निंग कर रहे हैं। ज्यादा जानने के लिए आप गूगल ऑनलाइन सर्च कर सकते हैं, आपको और भी ज्यादा नॉलेज मिल जाएगी। दूसरा ऑप्शन है इन्वेस्टमेंट। कम रिस्क, आपको कम रिस्क में काफी अच्छी अर्निंग हो जाएगी। इन्वेस्टमेंट का मतलब है फिक्स्ड डिपॉजिट, एलआईसी का प्लान, जहाँ पर आपके पैसे डूबने की संभावना ना के बराबर होती है। तो फिक्स्ड डिपॉजिट हो गया। इसके अलावा आप एलआईसी का प्लान ले सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपके पास और भी ज्यादा पैसे हैं तो इस पैसे को आप इन्वेस्ट कर सकते हैं जमीनों में, प्लॉट में या किसी फ्लैट में। फ्लैट, प्लॉट सभी एक बार भी खरीद सकते हैं और बहुत जगह ऐसे ऑप्शन आते हैं, बहुत सारे ऑप्शन मैंने देखे हैं जहाँ पर आप किस्तों में थोड़ी-थोड़ी करके पैसे दे सकते हैं और जमीन आपके नाम हो जाएगी, फ्लैट आपके नाम हो जाएगा, मकान आपके नाम हो जाएगा। तो इस तरह की इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और मैं आपको बताऊँ कि पैसे सेविंग करने के लिए हमारे बुजुर्गों ने शुरू से बताया है, आपको अपनी कमाई का 20 से 30% हमेशा बचाना चाहिए। बचाने के साथ अगर आप इसको किसी सेफ जगह पर इन्वेस्ट करते हैं तो ये मल्टीप्लाई होके आने वाले फ्यूचर में और भी ज्यादा हो जाएगा। तीसरी जो चीज है वो है आपकी स्किल्स। दोस्तों, आप कहीं भी किसी भी इंडस्ट्री में काम करते हैं, कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा स्किल्स आपके पास होती है जिस वजह से आप उस काम को लंबे समय से कर रहे होते हैं और तरक्की भी कर रहे होते हैं। आप इस स्किल्स को बेचकर, यानी किसी को किसी का काम करके आप घंटे के हिसाब से या पार्ट टाइम जॉब के हिसाब से अच्छा खासा कमा सकते हैं। जैसे कि अगर आप सेल्स लाइन में हैं और आपने किसी कंपनी का एलआईसी पॉलिसी या जीवन इंश्योरेंस वाला पॉलिसी, कुछ ऐसी चीजें पकड़ ली हैं साथ में, और जो भी आपको अच्छा क्लाइंट मिलता है आपके दोस्तों में, आपके नेटवर्क में, तो आप इससे भी एक्स्ट्रा इनकम कर सकते हैं।
ये चीज भी आपको आपकी परछाई के अलावा किसी को नहीं पता चलेगा। और भी बहुत सारी चीजें हैं, यहां तो मैं एक उदाहरण बता रहा हूं, लेकिन आप अपनी स्किल्स से काफी अच्छा कमा सकते हैं, पार्ट टाइम जॉब कर सकते हैं, साथ ही साथ कुछ चीजें बेच सकते हैं जो कि आपकी कंपनी से रिलेटेड नहीं होना चाहिए। पार्ट टाइम में एक दो घंटे में बेच सकते हैं। इंटरनेट पे ऐसी बहुत सारी वेबसाइट हैं, अच्छी वेबसाइट जो कि आपके स्किल्स के हिसाब से आपको काम देती हैं और आप वो काम करके अर्निंग कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाने होंगे और ज़्यादा नॉलेज लेने के लिए इंटरनेट ऑनलाइन सहारा लेना होगा, काफ़ी खोजना होगा अपने आसपास और गूगल सर्च में। आपको आपके स्किल्स के मुताबिक कोई ना कोई काम मिल जाएगा, ऑनलाइन या ऑफलाइन। चौथा जो काम है पार्ट टाइम का, ये भी काफी ज्यादा पॉपुलर है पुराने जमाने से और आज भी। लेकिन पुराने जमाने में केवल ऊंचे ओहदे पर बैठे हुए लोग ही ये काम करते थे, लेकिन आजकल जबकि सैलरी सभी की अच्छी खासी हो गई है तो इसमें कम सैलरी वाले एम्प्लॉय भी काम कर रहे हैं, इस जॉब का फायदा उठा रहे हैं। ये जॉब है पार्टनरशिप। दोस्तों, पार्टनरशिप में आप कहीं पर भी काम डाल सकते हैं। पार्टनरशिप का मतलब ये नहीं हुआ कि आप सीधे-सीधे उसके काम में शामिल हो जाए, केवल आपको अपना पैसा लगाना है और उस पैसे की एवज में आपको उससे फायदा लेना है। आप किसी के भी काम में अपना पैसा लगा सकते हैं। बहुत सारे लोगों के पास आइडिया होता है, काम छोटा होता है, लेकिन इन्वेस्टमेंट नहीं होती। उनको तलाश होती है इन्वेस्टमेंट की। बैंक उनको लोन नहीं देता क्योंकि उनका जो बिजनेस है वो बहुत छोटा होता है या उतना उनकी हैसियत नहीं होती। तो आप ऐसे किसी काम में जो कि आगे बढ़ने वाला हो पैसा लगा सकते हैं, यानी कि पार्टनरशिप कर सकते हैं। बड़ी-बड़ी कंपनी के मैनेजर, यहां तक कि आरएसएम, एरिया सेल्स मैनेजर और भी बहुत सारे लोग कहीं ना कहीं अपना पार्टनरशिप में पैसा लगा देते हैं। जैसे कि मैं आपको एग्जाम्पल के रूप में बताऊं, कई लोगों ने अपने भाई, भतीजे, चाचा के कामों में पैसे लगा रखे हैं और वहां से उन्हें एक मुश्त पैसा आता है, जो कि कमीशन नहीं होता, पैसा आता है जैसे जैसे वो पार्टनरशिप वाला काम ग्रो करता है। दूसरा उदाहरण मैं आपको बताऊं कि दिल्ली एनसीआर में ऐसे बहुत सारे मैनेजर्स हैं, यानी ऊंचे लोग तो हैं ही हैं, लेकिन मैनेजर्स लेवल के लोग हैं, एएसएम, आरएसएम लेवल के लोग हैं, जिन्होंने अपना पैसा किसी के पास लगा रखा है और उस पैसे से वो कमा रहा है और साथ ही उनको रिटर्न भी मिल रहा है।
दोस्तों, हर कुछ चीज पकी पकाई नहीं मिलती, आपको मेहनत करनी होती है। जैसे आप जॉब में मेहनत करते हैं, आपको महीने पर सैलरी मिलती है, इसी तरीके से इन चीजों में भी एक बार आपको मेहनत करनी होगी। और जब कुछ सेट हो जाएगा, सब कुछ सेट हो जाएगा, तो आपको उतनी मेहनत नहीं करनी पार्टनरशिप पे, ना ही आपको दिमाग लगाना, ना ही आपको उस बिजनेस में घुसना, आपको बस पैसा लगाना है और आपको रिटर्न मिल जाएगा। अभी एक ताजा उदाहरण मैं आपको बता रहा हूं कि मेरे एक दोस्त हैं जो कि बॉडी बिल्डर हैं और कई सारी मॉडलिंग भी कर चुके हैं, लेकिन उनके पास इतना पैसा नहीं था कि वो एक अच्छी लग्जरी जिम खोलते, तो और ना ही उनको लोन मिलता, इतना अच्छा बैकग्राउंड नहीं था। लेकिन मॉडलिंग के कैरियर में काफी अच्छे रहे हैं, बहुत अच्छा मॉडलिंग करा है, लेकिन इतना पैसा अभी एकमुश्त इकट्ठा नहीं था उनके पास कि वो एक लग्जरी जिम खोलते। तो वहां पर चार लोग उनके साथ शामिल हुए, यानी पैसे इन्वेस्ट किए। ठीक है, जिम खुल गई है, अच्छी खासी चल रही है, जो मॉडल है वही जिम को चलाते हैं, खोलना चलाना, कस्टमर से डील करना, सभी काम उन्हीं के जिम्मे है। कितने एम्प्लॉय रखने हैं नहीं रखने, सब काम में। बाकी के चार लोगों ने जो पैसा लगाया है, यहां तक कि वो जिम में झांकने भी नहीं आते। ठीक है, उसमें से तीन लोग एम्प्लॉय हैं और एक लोग बिजनेस पर्सन है, यानी उनका अलग बिजनेस है। तो उन्होंने पैसा यहां पर लगा रखा है। अब इस जिम से महीने में जितनी भी कमाई होती है वो आपस में जैसा कोऑर्डिनेशन पहले बना था इन्वेस्टमेंट से पहले, उस उस रेशो में उनको मिल जाता है। तो इस तरीके से आप काम कर सकते हैं। अब यहां पर लास्ट में जो सबसे टॉप का, अब यहां पर लास्ट में जो पार्ट टाइम जॉब है वो जॉब है वीडियो बनाना। दोस्तों मैं भी जॉब करता हूं, मैं भी वीडियो बना के आपको सिखा रहा हूं और मुझे भी कुछ एक्स्ट्रा लाइंस में इनकम हो जा रही है। तो वीडियो क्रिएटर बन के भी आप अच्छा खासा कमा सकते हैं। अब आप कहेंगे कि मुझे तो नाचना गाना नहीं आता, कॉमेडी करना नहीं आता, या मैं इतना काबिल नहीं हूं किसी को कुछ बता सकूं, तो गलत है। अगर आप जॉब कर रहे हैं तो आपके अंदर स्किल्स है। अब आप क्या कर सकते हैं कि आपको वीडियो बनाना है, ऐसा जरूरी नहीं कि सात मिनट की, दस मिनट की, बारह मिनट की वीडियो बनाई जाए या यूट्यूब पर है आके बनाई जाए। आपने शॉर्ट वीडियो देखी होंगी, काफी लोग शॉर्ट वीडियो देखते हैं, उसमें मोटिवेशनल वीडियो आपने देखा होगा, स्किल्स से रिलेटेड वीडियो देखा होगा। शॉर्ट वीडियो साठ सेकंड की, पचपन सेकंड की आप बना सकते हैं और उससे इन फ्यूचर, आने वाली फ्यूचर में आपको अच्छी खासी अर्निंग हो जाएगी अगर आप डेडिकेशन से मेहनत करेंगे तो। वीडियो आप फेसबुक पे बना सकते हैं, यूट्यूब पे बना सकते हैं, एमएक्स प्लेयर है, बहुत सारे वीडियो प्लेटफॉर्म है और शॉर्ट वीडियो के तो दस बहुत ही फेमस एप्लीकेशन है, वहां पर बना सकते हैं।
अब आपके पास जितना टाइम हो उस हिसाब से आपको अपना पार्ट टाइम जॉब चुनना है। तो ये पांच ऐसे जॉब हैं जहां पर अपनी परछाई को भी पता नहीं चलेगा कि आप कुछ एक्स्ट्रा कमा रहे हैं, या किसी को पता भी चल जाएगा तो ये एक ड्यूल एम्प्लॉयमेंट की श्रेणी में नहीं आते, क्योंकि आप किसी के यहां जॉब नहीं कर रहे हो, ठीक है, या किसी बिजनेस में बैठे नहीं हो, या आपके नाम से कोई बिजनेस नहीं है, ठीक है। बहुत सारी चीजें हैं यहां पर, और ये एक तरह का पार्ट टाइम जॉब ऐसा भी है जहां पर आपको समय की कोई पाबंदी नहीं है कि आपको उस जगह पे जाना ही जाना है महीने में, या रोज जाना ही जाना है, ठीक है। तो इस तरह की ये पांच ऐसी चीज मैंने आपको बताई है जो कि एक एम्प्लॉय के लिए बहुत ही अच्छी पार्ट टाइम जॉब हो सकती है। काफी रिसर्च के बाद वीडियो बनाया है, वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।